बहुत सारे बच्चे हैं जो रील बनाने में सही में बहुत व्यस्त है, जो कि उनको ये आज नहीं तो कल छोड़ना ही होगा। नहीं,
पवन सिंह, खेसारी लाल यादव और अक्षरा सिंह में ऐसा क्या है?
सबका अपना अपना स्वाद है, अपना अपना टेस्ट है। अब कुछ लोग उनको देख के खुश।
भारतीय संस्कृति को जिस तरह से आगे बढ़ाया है, Dropadi का भी रोल आपने।
जो कला को नहीं समझ पाते हैं वो कला को ऑर्गेनाइज करने में भी थोड़ा पीछे।
नहीं, बनारस घराना तो जयपुर से ही निकला है ना।
अच्छा, जयपुर से ही निकला है।
हाँ हाँ, जयपुर के ही तो गुरु आगे सब।
आज हमारे साथ है डॉक्टर अनु सिन्हा जी, जो कि जयपुर घराने से आती हैं, जिन्होंने Dropadi, उर्वशी और मीराबाई जैसे कई रोल अभिनय को भी किया है। मैम, पहले तो Republic Hindustan में आपका और आपकी पूरी टीम का स्वागत है।
धन्यवाद, बहुत बहुत आप सभी का आभार, और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर इतना चहल पहल देख के बहुत आनंद आ रहा है।
कितना जयपुर से अलग लगा बनारस?
जयपुर में तो हमारे गुरुजी हैं जयपुर के, बाकी तो हमारी सारी शिक्षा दीक्षा सब दिल्ली में ही हुई है, लेकिन पूरे हिंदुस्तान में घूमते हैं और बनारस तो अपने में बिल्कुल अलग ही है। इसका तो जो आनंद है और इसका जो अनुभव है वो तो बिल्कुल बिल्कुल अलग है, अद्भुत।
ये आपकी टीम है, मैम आपके साथ हैं। कितने सालों से आप मैम के साथ काम कर रही हैं?
हम लोग 5 साल से सब लोग जुड़े हुए हैं, 5 साल
जी।
5 सालों से सब लोग।
से, हाँ 5 साल से। बाकी इन लोग यहाँ पर, इनके गुरु यहाँ पे बनारस में भी हैं और इन लोग बनारस में भी शिक्षा ले रहे हैं और साथ साथ हमारे साथ में भी कई जगह पे परफॉर्म।
मैम, एक बहुत बड़ा सवाल है, कई लोगों ने पूछा मुझसे भी, तो मैं भी सोचा कि उन्होंने कहा कि अगर आप जाइएगा तो कथक डांसर से जरूर पूछिएगा, पवन सिंह, खेसारी लाल यादव और अक्षरा सिंह में ऐसा क्या है जो दर्शक उमड़ पड़ते हैं, क्राउड इतना भर जाता है, तो क्या श्रोताओं की समझ कम है या फिर किस तरह आप देखती हैं?
नहीं देखिए, अब इसमें हमें कुछ बोलना ठीक नहीं रहेगा, वो सबका अपना अपना स्वाद है, अपना अपना टेस्ट है। अब कुछ लोग उनको देख के खुश होते हैं, अच्छा लगता है तो वो उनको देखना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो हमें भी देख के खुश होते हैं, तो हमने भी उसका आनंद उठाते हैं। हम लोग भी, हमने पूरे हिंदुस्तान में और उसके बाद विदेशों में भी, हाँ हाँ विदेशों में कई जगह।
अच्छा, कहाँ कहाँ आपने प्रोग्राम किया है? विदेशों में भी आप गई हैं, तो कितना अंतर पाती हैं भारत और विदेशों में, श्रोताओं में, दर्शकों में?
भारत में बहुत रुचि है शास्त्रीय नृत्य और संगीत के को लेकर, और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इसमें लोग जुड़ते जा रहे हैं और इसको बहुत आनंद उठाते हैं। और बड़े बड़े शहरों में ज़्यादा है इसका चलन, छोटे शहरों में फिर भी हो सकता है शास्त्रीय नृत्य का कम हो, लेकिन बनारस में तो है ही।
Dropadi और
लेकिन सभी बड़े शहरों में हर एक पूरे मतलब 90% बच्चे जो हैं और बड़े हैं जो इसमें सब लोग बहुत अच्छी तरह से इसको आनंद लेते हैं।
आपने भारतीय संस्कृति को जिस तरह से आगे बढ़ाया है, Dropadi का भी रोल आपने किया, उर्वशी का रोल किया, ये सब रोल आपके लिए कितना चुनौतीपूर्ण रहा?
चुनौती तो रहा है, लेकिन नृत्य के माध्यम से ये सबको दृश्य को दिखाना। कामायनी हमने पिछले बार जब 5 साल पहले मैंने यहाँ पर परफॉर्म किया था गंगा महोत्सव में, उस समय हमने कामायनी प्रस्तुत किया था और उसमें हमने जितनी भी हमारे उसमें कामायनी के जो 10 उसके भाव थे, उस सभी भावों को हम लोगों ने अपनी सारी जो नृत्यांगनाओं के द्वारा दिखाया था। तो ये सब तो एक चुनौतीपूर्ण होती है, लेकिन अच्छा लगता है, आनंद लगता है, आता है।
मैं बनारस में हूँ, आप भी बनारस में हैं। बनारस 200 साल पुराना घराना एक है, आपको पता होगा, हाँ, और जयपुर घराना भी एक है, तो कितना अंतर पाती हैं इन दोनों घरानों में?
नहीं, जय बनारस घराना तो जयपुर से ही निकला है ना।
अच्छा, जयपुर से ही निकला है।
हाँ हाँ, जयपुर के ही तो गुरु आके सब बनारस में बसे, तो फिर यहाँ पर बसने के बाद में यहाँ के जो लोग थे उन्होंने बनारस घराना अपना अलग बनाया, लेकिन इनके जो गुरु लोग थे वो सब जयपुर घराना के ही थे।
अच्छा अच्छा, तो ये थी हमारे साथ।
जी।
अच्छा, कुछ लोग और से भी बात करते हैं, उन्हें भी निराश नहीं करते हैं। और मैम, आप कितने सालों से आप जुड़े हैं?
जैसा कि मैम ने बताया, हम लोग कई सालों से जुड़े हुए हैं साथ में और मैम के साथ परफॉर्म करके बहुत खुशी मिल रही है, बहुत नई चीज़ें सीखने को मिल रही हैं।
आप स्टूडेंट भी होंगी?
हाँ जी, मैं BHU में अध्ययनरत हूँ, मेरा मास्टर्स फर्स्ट ईयर चल रहा है।
अच्छा, BHU में पढ़ती भी हैं। अच्छा अच्छा, आपका क्या रोल है इसमें? एक पुरुष दिख रहे हैं, दो पुरुष दिख रहे हैं, अच्छा पीछे भी हैं।
जैसे कि नहीं, मैं जमशेदपुर से हूँ। मैं दीदी के पास बहुत सालों से सीख रहा हूँ। प्लस मैं अपने गुरु संदीप बोस जी के पास भी सीख रहा हूँ जमशेदपुर में।
अच्छा,
और दीदी के साथ बहुत जगह परफॉर्म किया मैंने।
आप स्टूडेंट हैं?
जी, BHU से पास आउट हूँ मैं।
पास आउट हो चुकी हैं।
हाँ।
अच्छा, तो एक अंतिम, एक आखिरी सवाल मैं लूंगा, एक आखिरी सवाल इन्हीं से लूंगा। आर्थिक समस्या कितनी आती है आप लोगों को?
जो कला को नहीं समझ पाते हैं वो कला को ऑर्गेनाइज़ करने में भी थोड़ा पीछे रहते हैं, तो इसलिए थोड़ी आर्थिक समस्या होती है। लोग आजकल के लोगों की समझ थोड़ी सी कम है, इसलिए शायद ऐसे लोगों को ज़्यादा प्रमोट करते हैं जो उनके कान को अच्छा लगता है। और ये आर्ट ऐसी है जिसको हृदय से समझना पड़ेगा, तो उसके लिए थोड़ा तो समस्या आती है, आर्थिक समस्या।
आजकल की लड़कियां रील्स बनाती हैं, वाहियात सा रील्स जिसे कहा जाता है, उस पर नाचती हैं। इन लड़कियों को क्या मैसेज देंगे आप अपने माध्यम से?
देखिए, भारतीय अभी भारत सरकार बहुत बढ़ चढ़कर इसमें सहयोग दे रही है। हमारे भारतीय कला को और कलाकारों को बहुत अच्छे अच्छे स्कीम के तहत बहुत सारी सुविधाएं दी जा रही है। लेकिन इसमें अगर आज बहुत सारे बच्चे हैं जो रील बनाने में सही में बहुत व्यस्त है, जो कि उनको ये आज नहीं तो कल छोड़ना ही होगा, नहीं तो उनका बहुत जल्दी विनाश हो जाएगा।
शाश्वत तो शास्त्रीय संगीत ही है।
बिल्कुल, देखिए कोई भी संगीत करे, नृत्य करे, लेकिन उसको संगीत जब मंच पे हो रहा है, वीडियो बनाए, रील बनाए, सब चीज़ें करे, लेकिन हर एक वक्त रील में ही रहना और किसी भी जगह पे रील बनाना और उसी के जरिए अपने आप को यूट्यूब पे प्रमोट करना, ये हम इसके हम लोग खिलाफ है भाई।
ये थी हमारे साथ डॉक्टर अनु सिन्हा जी, जो जयपुर घराने से आती हैं।